मैं Madhu Chaudhary, associate professor in government Lohia college Churu. अपने Applied entomology के पूर्व के वीडियोस में हम कई पेस्ट कंट्रोल मेथड्स पर चर्चा कर चुके हैं, जिसमें कल्चरल, मैकेनिकल, फिजिकल मेथड्स और केमिकल मेथड्स जो काफ़ी आसान होने के कारण किसानों द्वारा काफ़ी यूज़ किए जाते हैं, प्रचलित हैं। इसके अलावा यूज़ ऑफ कीमोस्टेरिलेंट्स जो सामान्यतः प्रचलित नहीं है। इन सब मेथड्स के अलावा कुछ और इनोवेटिव मेथड्स हैं जो बेनिफिशियल हैं काफ़ी पेस्ट कंट्रोल के लिए, लेकिन प्रचलित नहीं है। अगर इनका हम यूज़ करते हैं तो इनके कई फ़ायदे भी हैं, जैसे इनमें केमिकल्स का यूज़ या तो ना के बराबर किया जाता है या इस प्रकार किया जाता है कि उसके द्वारा एनवायरनमेंट को कम से कम हानि पहुँचे, जो दूसरे एनिमल्स हैं, जो क्रॉप प्लांट्स हैं, उन्हें कम से कम हानि पहुँचे। तो ऐसे इनोवेटिव मेथड्स में हम देखते हैं antifeedants, repellents, attractants, use of pheromones और यूज़ ऑफ हार्मोन्स। तो ऐसे ही इनोवेटिव मेथड्स में से आज हम चर्चा करेंगे antifeedants पर। Antifeedants हैं क्या? Antifeedants are chemicals that inhibit feeding in insects when applied on the foliage यानी food without impairing their appetite and gustatory receptors or driving यानी repelling them away from the food. They are also called phagodeterrents, gustatory repellents, feeding deterrents and rejectants. With these the insects die slowly of starvation. तो antifeedants ऐसे रसायन होते हैं जो फीडिंग को, इंसेक्ट की फीडिंग को इनहिबिट करते हैं, लेकिन ना तो वो उनकी जो खाने की रुचि है उसे क्षतिग्रस्त करते हैं, उसे चेंज करते हैं, ना जो उनके गस्टाटरी रिसेप्टर्स हैं, जो स्वादग्राही हैं, उनमें कोई चेंज किया जाता है, ना उन्हें रिपेल किया जाता है उनके फूड से दूर। तो जो पौधे हैं उन पौधों के ऊपर कुछ ऐसे रसायनों का प्रयोग किया जाता है जिससे उनका जो स्वाद है वो इंसेक्ट के स्वाद के अरुचिकर हो जाता है, वो अनुकूल नहीं होता, वो उसे खाना नहीं चाहते।
इस प्रकार के जो रसायन होते हैं उन्हें हम phagodeterrents, gustatory repellents, feeding deterrents और रिजेक्टेंट्स कहते हैं। क्योंकि उनकी फीडिंग अवमंदित हो जाती है, अवरोधित हो जाती है, तो धीरे-धीरे भूखमरी के कारण जो इंसेक्ट्स हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। ग्रुप ऑफ antifeedants, इसमें हम शामिल करते हैं ट्राइजेंस, ऑर्गेनोटिन्स, कार्बामेट्स, बॉटेनिकल्स और मिसैलेनियस कंपाउंड्स को। ट्राइजेंस, बहुत से जो ट्राइजेंस हैं उनमें फील्ड टेस्टेड और जो सबसे ज़्यादा सक्रिय है कंपाउंड वो है 24.005। इसको हम केमिकली कहते हैं 4 मिथाइल ट्राइजेनो और एसिटेनेलाइड। ये एक ऑडोरलेस और टेस्टलेस सॉलिड है जो नॉन टॉक्सिक होता है इंसेक्ट, इंसेक्ट्स के लिए, लेकिन जो चेविंग टाइप के इंसेक्ट हैं उनमें ये फीडिंग को इनहिबिट करता है। अब जो चेविंग टाइप इंसेक्ट्स हैं उसमें आते हैं कैटरपिलर्स, रॉचेस, बीटल्स और इसके अलावा जो दूसरे पेस्ट हैं क्रॉप के। ऑर्गेनोटिन्स, ऑर्गेनोटिन्स ये टिन के ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं और इनमें ट्राइफेनाइल टिन एसीटेट ये एक ऐसा, ऐसा ऑर्गेनोटिन कंपाउंड है जिसमें antifeedant इफ़ेक्ट पाया जाता है और जो इंसेक्ट्स जैसे कि leaf worm, cotton leaf worm, Colorado potato beetle और कैटरपिलर्स ऑफ एग्रोटिस और ग्रास हॉपर्स, यानी चेविंग टाइप और बाइटिंग टाइप के जो इंसेक्ट्स होते हैं जिनमें बाइटिंग और चेविंग टाइप के माउथ पार्ट्स हैं और जो फॉलिएज पर फीडिंग के लिए डिपेंड करते हैं उनके ऊपर ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। Carbamates, even though these compounds are primarily insecticides, मुख्य रूप से तो ये इंसेक्टिसाइड ही होते हैं, लेकिन इनका जो सब लीथल डोज है या कहें कि आंशिक रूप में जब इनको यूज़ किया जाता है, a sub lethal application of some of them like thiocarbamates, phenyl carbamates was found to produce an antifeedant effect on the foliage feeding insects like the Colorado potato beetle, caterpillars एक कमर्शियल कार्बामेट जिसको हम बेगोन स्प्रे कहते हैं, act as a systemic antifeedant for the boll weevil. Botanicals, insects और हम कहें पेस्ट अपने होस्ट प्लांट को अपने होस्ट प्लांट को दो तरह से पहचानते हैं। एक तो विजुअली देखकर, जिसमें हम देखते हैं कि कलर, फ्लावर्स का कलर और जो लीव्स हैं उनके ऊपर जो शाइनिंग होती है, वो जो सनलाइट उसके ऊपर पड़ के रिफ्लेक्ट हो रही है, वो कई तरीके से अट्रैक्ट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो होती है उससे वो अपने होस्ट प्लांट को पहचानते हैं। एक दूसरा तरीका होता है केमिकल्स। वो जो केमिकल्स एक आ, कुछ पर्टिकुलर तरह के रसायन किसी एक प्लांट में होते हैं जिस जिसके कारण जो टेस्ट होता है वो या फिर जो स्मेल है उसके कारण वो अट्रैक्ट होते हैं अपने होस्ट प्लांट की तरफ। तो स्मेल हो या फिर टेस्ट हो, वो किसी न किसी रसायन के कारण होता है। और कोई भी जो इंसेक्ट किसी एक पर्टिकुलर प्लांट की तरफ, जो उसका होस्ट प्लांट होता है, उसकी तरफ जब अट्रैक्ट होता है तो वो पर्टिकुलर केमिकल जिसके कारण वो अट्रैक्ट हो रहा है उसको हम कहते हैं फैगो स्टिमुलेंट्स। ये फैगो स्टिमुलेंट अट्रैक्ट करते हैं प्लांट को, प्लांट की तरफ इंसेक्ट को। दूसरी तरफ ऐसे, क्योंकि जो इंसेक्ट हैं वो हम हमेशा देखते हैं कि कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो कुछ पर्टिकुलर प्लांट्स को ही ज़्यादा पसंद करते हैं फीडिंग के लिए। इसका मतलब वहाँ उनके लिए स्टिमुलस है या फैगो स्टिमुलेंट वहाँ पर हैं या इस तरह के रसायन हैं जो उनको अट्रैक्ट कर रहे हैं। उसके बिल्कुल उलट अगर हम देखें तो कुछ ऐसे प्लांट भी होते हैं जिनको वो अपनी फीडिंग के लिए कतई पसंद नहीं करते। तो वहाँ पर इसका मतलब उस पर्टिकुलर प्लांट में जिसको वो फीडिंग के लिए पसंद नहीं कर रहे हैं तो वहाँ कोई ऐसा केमिकल है जो उनको रिपेल कर रहा है। तो जो नॉन होस्ट प्लांट होते हैं किसी भी इंसेक्ट के लिए, उनमें antifeedants होते हैं। हम ऐसा मानते हैं कि उनमें antifeedants होते हैं। और अगर जो नॉन होस्ट प्लांट है उन प्लांट्स के एक्सट्रैक्ट्स अगर यूज़ किए जाएं होस्ट प्लांट के ऊपर, उनके फोलिएज के ऊपर या उन प्लांट बॉडी की सरफेस के ऊपर, तो जो इंसेक्ट हैं वो उससे भ्रमित होते हैं और जो होस्ट प्लांट है उसको वो नॉन होस्ट प्लांट की कैटेगरी में रखते हैं और फिर वो फीडिंग के लिए उनकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होते। तो हम ये भी कह सकते हैं कि इस तरह से के जो केमिकल्स हैं antifeedants, उनका यूज़ करके हम जो हमारी मेन क्रॉप है, जो होस्ट प्लांट है किसी पेस्ट के लिए, उसे बचा सकते हैं। और यही यूज़ होता है antifeedants का और यही तरीका होता है जब जो होस्ट प्लांट्स हैं उनको उनके पेस्ट से हम antifeedants का यूज़ करके बचा सकते हैं। तो वो बॉटेनिकल्स जो यूज़ किए जाते हैं एज antifeedant, उसमें है पायरेथ्रम, मार्गोसा, एप्पल फैक्टर और सोलेनम एल्केलॉइड्स। पायरेथ्रम, पायरेथ्रम जैसे हम पहले बॉटेनिकल्स में काफ़ी डिटेल में स्टडी कर चुके हैं कि जो गुलदावदी के फूल होते हैं, क्रिसेंथेमम सिनेरेरियोफोलियम, उनसे ये हमें प्राप्त होता है और ये एक इंसेक्टिसाइड है, लेकिन स्मॉल डोजेज में अगर जब हम इसे यूज़ करते हैं तो ये antifeedant की तरह बिहेव करता है। और जो बाइटिंग फ्लाई है ग्लोसिना स्पीसीज की, उसके लिए ये एज antifeedant काफ़ी इफेक्टिव है। Then margosa, नीम जिसको हम कहते हैं, और काफ़ी डिटेल में हम ऑलरेडी देख चुके हैं मार्गोसा या नीम के बारे में। ये मैलिएसी फैमिली का प्लांट है जिसको एजारिस्टा इंडिका कहा जाता है और इसका जो बिटर टेस्ट है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है एज antifeedant और काफ़ी लार्ज नंबर है इंसेक्ट्स का जिनके अगेंस्ट हम इसे एज antifeedant यूज़ कर सकते हैं। पर्टिकुलरली जो डेजर्ट लोकस्ट है सिस्टीसर्का ग्रेगेरिया, उसके अगेंस्ट इसको काफ़ी इफ़ेक्टिवली यूज़ किया जा सकता है। और इसका जो एक्टिव इंग्रेडिएंट या केमिकल पार्ट हम देखते हैं जिसको जो एज antifeedant हम यूज़ करते हैं, उसे हम क्रश्ड नीम फ्रूट से प्राप्त करते हैं। सिंपली जो निमोली जिनको हम कहते हैं उनको हम क्रश करते हैं और उससे हमें आसानी से हम उन्हें यूज़ कर सकते हैं। इसे हमें ट्राइटरपेनॉइड्स मिलते हैं और मेन जो ट्राइटरपेनॉइड्स इसमें हम यूज़ करते हैं वो हैं मैलियंट्रॉयल और एजारिस्टिन। इसमें जो एजारिस्टिन है ये एक सिस्टमिक एक्शन वाला केमिकल है जो प्लांट्स के द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है और ट्रांसलोकेट किया जाता है पूरे उसके जो बॉडी में। इसके अलावा अगर हम सॉइल में इसको यूज़ करते हैं तो ये इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर के रूप में भी काम करता है। जीनस मेलस का जो एप्पल है उसमें एक फिनोलिक सब्सटेंस होता है फ्लोरिजिन, और ये स्टिमुलेट करता है उसके जो एफिड जो उसके ऊपर फीड करते हैं उनको अट्रैक्ट करता है ये फ्रूट्स की तरफ। लेकिन ऐसे एफिड्स जो नॉन एप्पल फीडिंग है उनके लिए ये फीडिंग डिटेरेंट की तरह यूज़ किया जा सकता है। जो नॉन एप्पल फीडिंग एफिड्स हैं उसमें माइजस पर्सियस शामिल है। सोलेनम एल्केलॉइड्स, सोलेनम स्पीसीज से कुछ एल्केलॉइड्स एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं जिसमें लेप्टिन, टोमेटिन, सोलेनिन शामिल हैं और ये एज antifeedant और यूँ कहें कि फीडिंग को रिड्यूस करने वाले केमिकल्स होते हैं जो स्पेशली टोमा सॉरी पोटैटो लीफ हॉपर, एम्पोएस्का डेवोस्टेंस, इसके अगेंस्ट यूज़ किया जा सकता है एज antifeedant. इन सब के अलावा कुछ दूसरे और भी ऐसे केमिकल्स हैं जिनको एज antifeedant हम यूज़ कर सकते हैं, जिसमें नॉन एसेंशियल एमिनो एसिड्स हैं जो कई प्रकार के बीजों में found abundantly in some seeds, rhizomes और leaves. Non essential amino acids के अलावा टैनिन, लिग्नेंस, इनको यूज़ भी हम कर सकते हैं, इनका भी हम प्रयोग कर सकते हैं as antifeedant. Plant possess and array of chemicals that act as natural chemical defenses against, against insect attacks. Many of these chemicals could turn out to be future antifeedants. तो ऐसे बहुत सारे केमिकल्स जिनके बारे में अभी तक नोन नहीं है, लेकिन जो किसी भी प्लांट को इंसेक्ट के अटैक से डिफेंस करते हैं, नेचर में ऐसे बहुत सारे केमिकल्स हैं जिनका हम यूज़ कर सकते हैं फ्यूचर में एज antifeedant.
इसके अलावा कुछ दूसरे और केमिकल्स हैं जो किसी पर्टिकुलर ग्रुप में तो नहीं है, लेकिन एज antifeedant हम उन्हें यूज़ कर सकते हैं। Under this category are included some of the unrelated compounds with an antifeedant property such as copper stearate, copper resinate, mercuric chloride, phosphone, जिसे हम two four dichlorobenzyl tributyl ammonium chloride बोलते हैं। Mode of action. In order to have a sustained feeding, an insect requires the presence of gustatory stimulus, absence of inhibitory stimulus and the presence of hunger. उसे गस्टाटरी स्टिमुलस चाहिए जो होस्ट प्लांट से मिलता है उसको देखने से, स्मेल से या स्वाद से। इसके अलावा इनहिबिटरी स्टिमुलस की अनुपस्थिति चाहिए, तभी वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है, और प्रेजेंस ऑफ हंगर। इसमें जो antifeedants होते हैं वो पहले वाला जो कैरेक्टर है उसको प्रभावित करते हैं, गस्टाटरी स्टिमुलस। जब स्टिमुलस चेंज हो जाता है तो पौधा जो है, होस्ट प्लांट जो भी है, उसे रिकॉग्नाइज नहीं करता इंसेक्ट, और वो उसके ऊपर फीड नहीं करता और हम उस प्लांट को उससे बचाते हैं। ये इसके जो गस्टाटरी रिसेप्टर्स हैं उनको प्रभावित करने के कारण इफ़ेक्टिव होता है। अगर यही antifeedants डायरेक्ट ब्लड में इंसेक्ट के इंजेक्ट किए जाएं और सीधे मुंह के अंदर अगर प्लेस्ड किए जाएं तो ये इफ़ेक्टिव नहीं होंगे, क्योंकि जो रिसेप्टर्स हैं वो अप्रभावित रह जाएंगे, वो उसके कांटेक्ट में नहीं आएंगे और फिर हम होस्ट प्लांट को प्रिवेंट नहीं कर पाएंगे। तो सीधा सा यहाँ एक ही मतलब है कि जो Mode of action है antifeedants का, वो गस्टाटरी स्टिमुलस को प्रभावित करना ही है और उसी के द्वारा ये अपना जो पूरा कार्य है वो करते हैं, या कहें कि, अ, होस्ट प्लांट है उसको फीडिंग से बचाते हैं इंसेक्ट की।
Advantages क्या हैं इसके? Antifeedants affect only the phytophagous insects. जो फाइटोफैगस इंसेक्ट्स हैं, जो प्लांट्स के ऊपर या क्रॉप के ऊपर डिपेंड है अपने फूड के लिए, ये उन्हीं के ऊपर इफेक्टिव होते हैं। इसलिए जो बेनिफिशियल पैरासाइट्स हैं, प्रेडेटर्स हैं और पॉलिनेटर्स हैं, उनके लिए हार्मफुल नहीं है। इसके अलावा as the pest is not immediately killed by antifeedants, its parasite and predators continue to feed on it, thrive and keep it under, under control. क्योंकि वो एकदम नहीं ख़त्म होते उससे antifeedants के कारण जो पेस्ट है वो, तो क्योंकि पेस्ट पॉपुलेशन एकदम से ख़त्म नहीं होती, तो जो प्रेडेटर्स और पैरासाइट्स जो नेचुरल हैं या जो उस पर्टिकुलर फील्ड में रिलीज किए गए हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल के लिए, वो उसके ऊपर कंटिन्यू फीड करते हैं और धीरे-धीरे उसकी जो पॉपुलेशन है पेस्ट की उसको कंट्रोल रखने में हेल्पफुल रहते हैं और इफ़ेक्टिव रहते हैं वो, क्योंकि antifeedants के द्वारा वो कमज़ोर हो जाते हैं, फीडिंग नहीं कर रहे होते proper. Then third, antifeedants produce no phytotoxicity और पोल्यूशन, एनवायरनमेंट को कोई इफेक्ट, सॉरी हार्मफुल इफेक्ट इनके द्वारा नहीं है। Then fourth, if the crops were sprayed with an efficient antifeedant, the pest might perhaps turn to feeding on weeds. तो ये एक और फ़ायदा होता है कि अगर पर्याप्त मात्रा में स्प्रे किया जाता है antifeedants का फॉलिएज के ऊपर, जो होस्ट प्लांट है वहाँ उसकी सरफेस पर, तो जो पेस्ट है वो वहाँ जो वीड्स हैं उनके ऊपर फीडिंग करने लगेगा, तो आपको खरपतवार की समस्या है वो भी कम हो जाएगी। Then disadvantages of antifeedants. First, only the chewing type of insects are affected by antifeedants, the sucking type remain unaffected. जो चेविंग टाइप के इंसेक्ट हैं उन्हीं के ऊपर ये अफेक्टेड होता है। The answer is to this would be to search for food systemic antifeedants and this search in indeed on. तो इसके लिए हमें आगे प्रयास करने होंगे कि हम सिस्टमिक antifeedants की सर्च करें और ज़्यादा बेहतर antifeedants की सर्च करें। New growths of plants are not protected, क्योंकि जो नई ग्रोथ होगी उसके फोलिएज के ऊपर antifeedants का इफेक्ट होगा नहीं, तो वो उन, उनको नुकसान पहुंचाया जाएगा पेस्ट के द्वारा।
As the insects is not immediately killed, क्योंकि वो तुरंत नहीं मारे जाते, इसके कारण जो अनट्रीटेड पार्ट होता है दूसरे प्लांट्स का वो उनके द्वारा डैमेज किया जाता है। और क्योंकि antifeedants बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होते तो ये तभी ज़्यादा प्रभावी रहेंगे पेस्ट कंट्रोल के लिए जब हम इंटीग्रेटेड जो हमारा कंट्रोल स्कीम है उसमें हम इनको केमिकल्स के साथ और जो दूसरे मेथड्स हैं हमारे उनके साथ यूज़ करें। Thank you. हम अपने नेक्स्ट जो वीडियोस हैं उनमें चर्चा करेंगे अट्रैक्टेंट्स के बारे में, रिपेलेंट्स के बारे में और हॉर्मोन्स और फेरोमोन्स के यूज़ के बारे में। Thank you.